Hello जी, hello hello hello, am I audible और विजिबल? एक बार जरा क्लियर कर देना, मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है? ऑडियो वीडियो सब क्लियर है? ऑडियो आ रही है? मेरी वॉइस आ रही है? एक बार मुझे कंफर्म कर दीजिए मेरी वॉइस आ रही है। Rahul Kumar good evening sir, Kanchan good evening sir, very good evening, Mintu good evening sir, Aastha hello hello Aastha, Mintu hello good evening, Muskan good evening, Rinki good evening, Ashmita good evening, good evening. चलिए ठीक है, आवाज़ क्लियर है? Okay okay okay, let me check. चलिए वॉइस क्लियर है, ठीक है। बीच में कोई दिक्कत वगैरह हो करे तो मुझे बता दीजिएगा, ठीक है। तो कैसे हैं आप सब? आज हमारा genetics का last Q and A session है। आ, आज हम genetics भी फिनिश कर लेंगे, यानी कि हमारा रिप्रोडक्शन भी फिनिश हो गया और आज genetics भी आज फिनिश हो जाएगा। उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे biology in human welfare, जिसमें हम जो सबसे पहला चैप्टर पढ़ने, जिसमें हम जो सबसे पहले चैप्टर का क्यू एंड ए सेशन करेंगे वो होगा हमारा Human Health and Disease का, ठीक है जी। वो होगा हमारा Human Health and Disease का। क्लियर है? चलिए तो चलिए क्वेश्चन पे, चलिए बिना देरी के हुए चलते हैं क्वेश्चन पे। आप लोग भी आंसर करते चलिएगा। चलिए आ जाइए क्वेश्चन पे, come back to the question. हाँ जी, इसका आंसर कौन बताएगा जल्दी से?
S L Miller is related to, S L Miller is related to, जल्दी से बताइए। S L Miller is related to, S L Miller is related to, ठीक है, S L Miller is related to, जल्दी से बताइए, ठीक है। चलिए देखिए, जो ये, ये जो क्वेश्चन बोल रहा है, इस क्वेश्चन में ये कह रहा है कि एस एल मिलर जो हैं इनमें से किससे रिलेटेड है। तो देखिए, जो कि आज हमारा है एवोल्यूशन चैप्टर, ठीक है, तो एवोल्यूशन का मतलब ही होता है कि कम, जो कम चेंजेस से जो धीरे धीरे ज्यादा चेंजेस की ओर बढ़ते हैं उसी को क्या बोलते हैं, एवोल्यूशन, ठीक है, यानी कि डेवलपमेंट का होना। तो उसमें याद कीजिए कि जब आपको डेवलपमेंट के ओरिजिन ऑफ लाइफ के बारे में पढ़ा रहे होंगे तो वहां पे मैंने सबसे पहले बताया हुआ था कि सबसे पहले ओपेरॉन और हेल्डेन मॉडल आया, उसके बाद उसी मॉडल को जो प्रूव किए हुए थे वो कौन थे, एस एल मिलर साहब थे। तो इनका रिलेशन किस चीज से है, वो ओरिजिन और एवोल्यूशन, लाइफ के ओरिजिन और एवोल्यूशन से, ठीक है, यानी कि जीवन की उत्पत्ति और एवोल्यूशन के बारे में जो सिद्धांत दिए थे उनमें एक इनका भी रोल है एस एल मिलर का, ठीक है। चलिए एक हो गया, आगे बढ़ते हैं। Next question number two, organic evolution was, organic evolution was preceded by chemical evolution, the champions of the theory are, ठीक है, यानी कि याद कीजिए जब मैंने आपको बताया हुआ होगा कि सबसे पहले कि जो उनका सिद्धांत था एस एल मिलर का, तो उससे पहले जो बताया गया था ओपेरॉन और हेल्डेन मॉडल में कि जो जीवन की जो उत्पत्ति हुई है, जो जीवन की उत्पत्ति हुई है वो महासागर से उ-, उत-, उत्पत्ति हुई है, ठीक है। उसके बाद आए एस एल मिलर साहब। एस एल मिलर साहब ने उनको, एस एल मिलर साहब जो थे वो क्या किए कि उन्होंने ही फिर आगे चल करके उसको प्रूव किया, धीरे धीरे आ-, ऐसे ही एवोल्यूशन चलता गया, अदर साइंटिस्ट आते गए और सब अपनी अपनी राय को कुछ ना कुछ बताते गए। सो यहाँ पे जो बोल रहा है कि ऑर्गेनिक एवोल्यूशन जो केमिकल एवोल्यूशन के द्वारा किया गया था उनमें से वो चैंपियन कौन थे, क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है। सो इनका जो चैंपियन थे चार्ल्स डार्विन, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, एकिडना इज, एकिडना क्या है? क्या वो एक कनेक्टिंग लिंक है, या फिर वो एक वेस्टिजियल ऑर्गन है, या फिर वो एक्सटिंक्ट लिंक है, या फिर वो नन ऑफ दीज, ठीक है। देखिए कनेक्टिव, कनेक्टिंग लिंक का मतलब क्या होता है कि क्या होत-, कि वो क्या है, किसी दो, किसी दो को जोड़ता है। जैसे मान लीजिए कि ये ए है, ठीक है, ये ए है, ए एक बॉय है और बी एक गर्ल है, ठीक है। इन दोनों के फैमिली के बीच में कोई रिलेशन नहीं था, लेकिन अब क्या हुआ, जब इन दोनों की शादी होती है तो क्या हुआ, इन दोनों का फैमिली भी क्या हुआ, आपस में जुड़ गया। सेम उसी को बोलते हैं कनेक्टिंग लिंक, जो कि क्या करता है, दो प्रकार के जो जीव होते हैं उन दोनों के बीच में थोड़ा बहुत लिंक रखता है। वे-, वेस्टिजियल ऑर्गन, जिसका मतलब होता है जिसका हमारे बॉडी में कोई यूज नहीं है, क्या वो ये है, या फिर एक्सटिंक्ट लिंक, एक्सटिंक्ट का मतलब गायब हो गया वाला लिंक है, ठीक है। तो इनमें से कौन सा है? तो यदि आपको पता हो, ठीक है, कि एकिडना क्या है, तो मैं बता दूं echidna is a connecting link. Echidna क्या है, वो एक कनेक्टिंग लिंक है। अब कनेक्टिंग लिंक है तो हो सकता है कि इसी क्वेश्चन को घुमाने के लिए कोई ये भी पूछ सकता है कि एकिडना जो है किनके बीच कनेक्टिंग लिंक है, तो याद रखिएगा echidna is a connecting link, echidna is a connecting link between reptiles and mammals, ठीक है, यानी कि वो रेप्टाइल्स और मैमल्स के बीच एक कनेक्टिंग लिंक है, ठीक है जी। यहां तक आगे बढ़े, चलिए question number 4, dodo is, dodo क्या है, डोडो क्या है, डोडो मैंने एवोल्यूशन में भी डोडो के बारे में बताया हुआ होगा, और जब मैं इकोलॉजी जब मैं पढ़ा रहा हूँगा तो वहां भी मैंने डोडो के बारे में बताया हुआ होगा कि जैसे डायनासोर है ना, डायनासोर क्या, क्या है, एक्सटिंक्ट, यानी कि वो गायब हो चुके हैं। लेकिन जो इसमें देखिए एक तो, एक तो होता है डोडो एक्सटिंक्ट, सॉरी एक है, एक होता है एक्सटिंक्ट। एक्सटिंक्ट का मतलब होता है कि गायब हो गया, ठीक है, यानी कि एक बार वो जो गायब हो गया अब दोबारा इस पृथ्वी पर नहीं आएगा, तो गायब हो गया हुआ स्पेसीज है डोडो। या फिर इंडेंजर्ड का मतलब जो खतरे में है, यानी कि जो गायब होने के कगार पे है। और तीसरा थ्रेटेंड स्पेसीज, थ्रेटेंड स्पेसीज का मतलब क्या होता है, यानी कि वो धमकी दे रहा है कि यदि तुम ऐसा करोगे तो हम गायब हो सकते हैं। सो यदि डोडो की बात करें तो जैसे डायनासोर हमारे पृथ्वी पर से एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, गायब हो चुके हैं, वैसे ही डोडो भी एक स्पीशीज है जो कि हमारे पृथ्वी पर से गायब हो चुका है। यानी कि इसका आंसर क्या होगा, 4 का आंसर ए, 4 का ऑप्शन नंबर ए। ठीक है जी, आगे बढ़े, चलिए इसका आंसर बताइए। Question number 5, Fossils are generally found in which of the following. ठीक है, जो फॉसिल्स होता है यानी कि जो जीवाश्म होता है, फॉसिल्स को हिंदी में बोलते हैं जीवाश्म। जो फॉसिल्स होता है वो जनरली इनमें से कहाँ पे हमें पाया मिलता है, कहाँ पे पाया जाता है, जल्दी से आंसर दीजिए। चलिए जल्दी से फटाफट, चलिए आंसर दीजिए जल्दी। फाइव का Aastha, five C, Kanchan C, Rinki C, Muskan C, Sadhana C. Okay, देखिए एक बार मैं जरा बता दूं इनके बारे में थोड़ा सा। जो रॉक्स होते हैं ना, वो तीन प्रकार के रॉक्स होते हैं। जब रॉक्स की बात करेंगे तो वो तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है मेटामॉर्फिक रॉक, दूसरा होता है इग्निशियस रॉक और तीसरा होता है सेडिमेंट्री रॉक। ठीक है, यदि हम सबसे पहले बात करेंगे मेटामॉर्फिक रॉक की, यदि हम सबसे पहले मेटामॉर्फिक रॉक की यदि बात करेंगे तो मेटामॉर्फिक, मेटामॉर्फिक रॉक का जो निर्माण होता है वो किसी दूसरे रॉक से, या तो इनसे होता है या फिर इनसे होता है। लेकिन जब इसको टेम्परेट करेंगे, जब इसको टेम्परेचर में, जब इसको गर्म करेंगे तो वो अपने आप को चेंज कर लेता है। ठीक है, दूसरा यदि बात करेंगे इग्निशियस रॉक की, दूसरा यदि बा, बात करेंगे इग्निशियस रॉक की, तो ये जो है ये पृथ्वी के अंदर बनता है। इग्निशियस रॉक जो है ये पृथ्वी के अंदर बनता है। जो सबसे, जो एकदम डीप वाला, जो जो सबसे डीप वाली गहराई जो होती है वहां पे ये मिलता है इग्निशियस रॉक। लेकिन यदि बात करें सेडिमेंट्री रॉक की, तो ये किससे बनता है? जो मरे मरे हुए सड़े गले, सड़े गले जो पेड़ पौधे होते हैं, जो मरा हुआ जो इंसान होता है, ठीक है, उन सबसे क्या होता है, या फिर जो सैंड का, मिट्टी का जो लेयर है, उन सबसे क्या बनता है, सेडिमेंट्री रॉक। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पे कुछ मिलता जुलता भी है किससे, जो जीवाश्म है, जीवाश्म किससे मिलता जुलता है, सड़े गले, सड़े गले पेड़ पौधे या फिर एनिमल से। सो यहाँ पे जो फॉसिल्स होगा वो जनरली कहाँ, वो जनरली कहाँ पे मिलते हैं, सो वो जनरली सेडिमेंट्री रॉक्स में मिलते हैं। ठीक है जी, क्लियर, आगे बढ़े, याद रखिएगा। Next, wings of birds and butterflies are which type of organ? Question number six, answer बताइए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, आंसर बताइए जल्दी से, फटाफट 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 बताइए किस टाइप का ऑर्गन है।
Six D, Kanchan D, Aastha D, Muskan D, Rinki C. ठीक है, देखिए यहाँ पे जब हम बात करेंगे ऑर्गन की, ठीक है, एक तो यहाँ पे, यहाँ पे मैंने आपको पढ़ाया हुआ होगा, एक होता है होमोलोगस ऑर्गन और दूसरा होता है एनालोगस ऑर्गन। ठीक है, होमोलोगस ऑर्गन किसको बोलते हैं? जब देखिए, जब, जब इसमें क्या होता है कि ओरिजिन, ओरिजिन सेम, ठीक है, जब क्या होगा, ओरिजिन सेम होगा, ठीक है, लेकिन उनके फंक्शन अलग-अलग होंगे। जब ओरिजिन सेम होगा और उनके फंक्शन अलग-अलग होंगे तो उसको बोलते हैं, तब उसको बोलते हैं होमोलोगस ऑर्गन। ठीक है, होमोलोगस ऑर्गन का मतलब क्या होता है कि वै-, वैसे ऑर्गन जिनका ओरिजिन तो सेम होता है, लेकिन जब उनके फंक्शन की बात करेंगे तो उनका फंक्शन क्या होता है, डिफरेंट होता है। ये इस फिगर को यदि आप याद रखिएगा तो इस चीज को भूलिएगा नहीं, क्योंकि इस चैप्टर से ऑब्जेक्टिव तो पूछता ही है, बट यहाँ से सब्जेक्टिव ज्यादा पूछा जाता है, और सब्जेक्टिव में ये एक थोड़ा वीवीआई क्वेश्चन है कि होमोलोगस ऑर्गन और एनालोगस ऑर्गन के बीच में अंतर स्पष्ट करना। ठीक है, यदि ये इस तरीके से इस चार्ट को यदि आप याद रखिएगा तो आपको याद रहेगा। ठीक है, जिसमें क्या होता है, ओरिजिन सेम, जिस ऑर्गन का ओरिजिन सेम होता है लेकिन फंक्शन अलग-अलग होगा, तब उसको क्या बोलेंगे, होमोलोगस ऑर्गन। ठीक है, लेकिन जब यदि हम बात करेंगे एनालोगस ऑर्गन की, तो इसमें क्या होगा, ओरिजिन इसमें डिफरेंट होगा, ओरिजिन यहाँ पे क्या होगा, डिफरेंट। ठीक है, लेकिन जो उसका फंक्शन होगा वो सेम होगा। ठीक है, फंक्शन जो होगा वो सेम होगा। ठीक है, जो यहाँ पे होमोलोगस ऑर्गन किनको बोलेंगे, जिनका ओरिजिन तो सेम होगा लेकिन फंक्शन क्या होगा उनका, डिफरेंट होगा, उसको बोलेंगे, उसको बोलेंगे होमोलोगस ऑर्गन। लेकिन जब बात करेंगे एनालोगस ऑर्गन की, तो एनालोगस ऑर्गन में ओरिजिन डिफरेंट होता है लेकिन फंक्शन उनका क्या होता है, same, that is analogous organ. ठीक है, अब यदि इसकी बात करेंगे कुछ एग्जाम्पल्स की, तो इनमें डेफिनेटली इसके एग्जाम्पल्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सो यदि आप लोगों को लिखना हो तो लिख लीजिए, क्योंकि ये दो नंबर में, चाहे दो नंबर में ये पूछे या फिर आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछे, बट ये क्वेश्चन आता है होमोलोगस और एनालोगस वाला, सो इस चीज को याद रखिएगा। ठीक है, क्लियर है ये बात? चलिए तो इसका एग्जाम्पल लिख लीजिए, एग्जाम्पल फटाफट से नोट करते चलिए, यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस कम है। पहला example, fore limb of, Tetrapods, fore limb of tetrapods, ठीक है। The first, first example will be fore limb of tetrapods. Thorn and tendrils of bougainvillea, thorn and tendrils of bougainvillea. लिखते भी चलिए, four limbs, four limbs of tetrad, ठीक है। दूसरा है thorn and tendrils of bougainvillea. तीसरा brain and heart of vertebrates, तीसरा brain and heart of vertebrates, ठीक है, brain and heart of vertebrates. चौथा humans upper, upper arm, humans upper arm and flippers, and flippers, ठीक है, humans upper arm and flippers of dolphins, flippers of dolphins, humans upper arm and flippers of dolphins, ठीक है जी, यहां तक क्लियर है। चलिए, ये है किसका एग्जाम्पल, एनालोगस ऑर्गन का एग्जाम्पल है, ठीक है। लेकिन sorry, I am so sorry, I am so sorry, so sorry, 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 ये जो एग्जाम्पल है आपके, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये एग्जाम्पल है होमोलोगस का, यहाँ पे मैंने लिख दिया है होमोलोगस का, ठीक है। ये एग्जाम्पल है आपका होमोलोगस का, ये वाला जो एग्जाम्पल है आपका ये है इसका होमोलोगस का, ठीक है। लेकिन यदि एनालोगस की बात करेंगे तो एनालोगस का भी कुछ एग्जाम्पल्स है, सो उसको भी लिख लीजिए। Wings of insects and birds, analogous में wings of insects and birds, ठीक है, wings of insects and birds, ठीक है, लिखते भी चलिए। Eyes of octopus and mammals, eyes of octopus and mammals, ठीक। हाँ आस्था, कॉन्वर्जेंट एंड डाइवर्जेंट भी होता है, डेफिनेटली ये कॉन्वर्जेंट एंड डाइवर्जेंट भी होता है, ठीक है। प्रियांशु सिंह राजपूत हाय हेलो। चलिए हो गया यहाँ तक, क्लियर है ऑल सेट यहाँ तक। ये वाला जो चारों एग्जाम्पल है ये है होमोलोगस ऑर्गन के एग्जाम्पल, और एनालोगस का एग्जाम्पल ये है wings of insects and birds and eyes of octopus and mammals, ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर है। सो यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि wings of birds and butterfly are which type of organ, तो यहाँ पे wings of insects and birds, तो ये किसका है, एनालोगस का। So here the answer will be option number D, ठीक है। चलिए, अ, ठंड का टाइम है, पता नहीं कैमरा भी कभी कभी धुंधला हो जाता है, सो डोंट वरी, अ, मेरे फेस से यहाँ पे मैटर नहीं है, मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ आपको कि ये क्लियरली आपको ये दिख रहा है, ठीक है, और आपको बोर्ड क्लियरली दिख रहा है, तो इससे ज़्यादा और कुछ नहीं चाहिए, सभी को पता है मैं स्मार्ट हूँ ही, ठीक है, सो कोई दिक्कत नहीं, आपको बोर्ड दिख रहा है, ऑल सेट, ठीक है। चले आगे बढ़े यहाँ तक। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर सेवन, देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन जो कह रहा है appearance of antibiotic resistant bacteria is an example of, ठीक है, जो एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक रेसिस्टेंट बैक्टीरिया होते हैं, यानी कि वैसे बैक्टीरिया, ये बैक्टीरिया कैसे होते हैं, वैसे बैक्टीरिया होते हैं जो अपने आप को एंटीबायोटिक से बचा पाते हैं, वो जो दिखते हैं वो किसका एग्जाम्पल है, जल्दी से बताइए। Question number seven, question number seven, question number seven का आंसर बताइए जल्दी से। क्वेश्चन नंबर सेवन, यस, वो किसके एग्जाम्पल है, प्री एग्जिस्टिंग वेरिएशंस के। चलिए आगे बढ़े। Next, human hand, human hand comma wing of bat and flipper of whale, human hand comma wing of bat and flipper of whale represent, इनमें से वो कौन सा रिप्रेजेंट करता है, जल्दी से बताइए। अभी मैंने इसका हिंट बताया है, अभी मैंने इसके बारे में बताया है, ठीक है, जल्दी से बताइए एट का answer. Eight, Rinki D, Aastha D, Kanchan D, Muskan D. Yes, यहाँ पे बोल रहा है कि जो ह्यूमन हेल्थ है, या फिर जो बैट चमगादड़ के विंग यानी कि पंख हैं, या फिर वेल का जो फ्लिपर होता है वो वो किस चीज को रिप्रेजेंट करता है, तो वो रिप्रेजेंट करता है किस चीज को, होमोलोगस ऑर्गन्स को रिप्रेजेंट करता है। जिसका मतलब होता है, यानी कि होमोलोगस ऑर्गन का जो मतलब होता है कि ओरिजिन तो सेम है लेकिन क्या होगा, डिफरेंट, जो उसका फंक्शन है वो डिफरेंट डिफरेंट होगा। कैसे, जैसे ह्यूमन हैंड है, ठीक है, जो हम लोग का हाथ है, हम लोग का हाथ है, तो हम लोग का हाथ, हाथ का क्या काम है, किसी चीज को पकड़ना, कैच करना, ठीक है। वहीं बैट के यदि विंग की बात करें, चमगादड़ के पंख की बात करें, तो उनका क्या है, उनका काम क्या है, उड़ना। तो हमारा काम तो उड़ना नहीं है, हमारे हैंड का काम तो उड़ना नहीं है। तो यहाँ पे क्या हुआ, ओरिजिन जो है, ओरिजिन जैसे हैंड का ओरिजिन होता है वैसे ही बैट में विंग्स का भी ओरिजिन होता है, यानी कि दोनों का ओरिजिन है एकदम बिल्कुल सेम। लेकिन जब इसकी बात करेंगे फंक्शन की, तो फंक्शन यहाँ पे अलग-अलग हो गया। सो ये किसका एग्जाम्पल होगा, डेफिनेटली ये एग्जाम्पल होगा होमोलोगस ऑर्गन का, ठीक है। चले आगे बढ़े। Okay, next, adaptive radiation in Australian marsupials are example of, जल्दी से बताइए। Australian, sorry, adaptive radiation in in Australian marsupials are example of, ये किसका एग्जाम्पल है? ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स जो है एडेप्टिव रेडिएशन में, ये किसका एग्जाम्पल है, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। हम्म, देखिए जो, जो, जो होमोलोगस ऑर्गन होता है, जो होमोलोगस ऑर्गन होता है वो मतलब किससे रखता है, डाइवर्जेंट एवोल्यूशन से, क्योंकि डाइवर्जेंट एवोल्यूशन का मतलब, इसका मतलब ही क्या होता है कि एंसेस्टर, ठीक है, एंसेस्टर बोलिए या फिर ओरिजिन, एंसेस्टर या फिर ओरिजिन क्या होता है, सेम होता है इस टाइप के एवोल्यूशन में। लेकिन इनके यदि फंक्शन की बात करेंगे तो इनका फंक्शन क्या होता है, डिफरेंट होता है, ठीक है। और एडेप्टिव रेडिएशन है क्या, देखिए क्या होता है कि एक किसी एरिया में, जब किसी एरिया में क्या होता है कि अलग-अलग टाइप के जो, अलग-अलग टाइप के जो जीव होते हैं वे अलग-अलग जगहों पर रहने के लिए अपने आप को क्या करते हैं, उसके अकॉर्डिंग ढाल लेते हैं, उसी को क्या बोलते हैं, एडेप्टिव रेडिएशन, ठीक है। यानी कि उसमें जो रेडिएशन का यूज होता है उसको क्या बोलते हैं, एडेप्टिव रेडिएशन। जैसे मान लीजिए एडेप्शन का मतलब क्या होता है कि किसी चीज को एक्सेप्ट करना। जैसे मान लीजिए जो केर-, केरल साइड है वहां पे गर्मी बहुत ज्यादा पड़ती है, और वहीं यदि बात करेंगे हम कि शिमला साइड, वहाँ पे ठंड ज़्यादा पड़ती है, हिमाचल साइड ठंड ज़्यादा पड़ती है। मान लीजिए कि मुझे ठंड बहुत पसंद है, मुझे गर्मी पसंद नहीं है, लेकिन किसी कारण से मुझे केरल जाना पड़ेगा, मुझे वहाँ पे कुछ टाइम रहना पड़ेगा, यानी कि मुझे उस कंडीशन को अडॉप्ट करना पड़ेगा, तो उस टाइम जिस एनर्जी का यूज होगा दैट इज एडेप्टिव रेडिएशन, ठीक है। सो ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स एक एनसीईआरटी में डायग्राम होगा जिसमें अलग-अलग ऑर्गेनिज्म दिए हुए होंगे, जिनमें क्या होता है एडेप्टिव रेडिएशन। तो उनमें क्या होता है कि उनका जो एंसेस्टर है वो सबका तो सेम होता है, लेकिन उनका फंक्शन अलग-अलग होता है। सो ये भी किसका एग्जाम्पल हो जाएगा, डाइवर्जेंट एवोल्यूशन, ठीक है जी। चले आगे बढ़े। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10, जल्दी से बताइए, Which of the following factor is important in the formation of new species? इनमें से कौन सा फैक्टर है जो कि न्यू स्पीशीज के फॉर्मेशन के लिए इंपॉर्टेंट है? जल्दी से बताइए इसका आंसर। 10 का D, Angel Yadav 10 A, Kanchan D, Aastha C. बहुत बार क्या होता है ना कि किसी एक ने यदि कुछ आंसर दे दिया तो बस, और जनरली चैट बॉक्स में होता भी ये है कि टीचर का हम पे वो पड़ेगा थोड़ा सा कि इम्प्रेशन बना रहेगा कि एक को ये भेज दिया डी डी, सब मारते हो डी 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 डी, किसी एक ने टाइप कर दिया बी तो बी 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 बी। भाई ऐसा कुछ भी नहीं है, यदि आता है कोई दिक्कत नहीं है, आराम से उसका आंसर दीजिए। लेकिन यदि नहीं आता है, कहीं पे दिक्कत हो रहा है, कहीं पे डाउट आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं आ रहा है, मैं यहाँ पे बताने के लिए ही हूँ, ठीक है। सो डी और ए इसका आंसर नहीं होगा। यहाँ पे बोल रहा है कि नए स्पेशीज के फॉर्मेशन के लिए, नए स्पेशीज के फॉर्मेशन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर कौन सा होगा? तो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा आइसोलेशन एंड वेरिएशन, ठीक है, आइसोलेशन एंड वेरिएशन, ठीक है। क्यों आइसोलेशन? आइसोलेट का मतलब, आइसोलेट होने का मतलब क्या होता है कि अलग होना और वेरिएशन आना। अलग होगा, जैसे मान लीजिए कि एक परिवार में, एक परिवार में कुछ लोग रहते हैं, ठीक है। अब एक परिवार में जब कुछ लोग रहते हैं तो वहां पे वो एक नए परिवार को नहीं बना पाएंगे। जो एक परिवार है, मान लीजिए कि उसमें 10 लोग हैं, ठीक है। अब वो 10 लोग हैं तो वो एक फैमिली बन गई है, ठीक है। लेकिन वहीं पे क्या होगा कि कुछ, कुछ, आ, कुछ क्या होंगे, कुछ बोलेंगे नहीं हम, हमको तो कहीं और, आ, कहीं और जॉब लग गई है, उनको जब कहीं और पे जा, और जाना पड़ेगा तो वहाँ पे क्या होगा कि वो एक जगह से दूसरे जगह, तो वहाँ पे क्या होंगे, एक जगह से यानी कि एक जगह की जो फैमिली थी अब दो भाग में बट गई, 2 से 3, ऐसे क्या होगा नए नए भागों में बटेगा। तो जब तक वो आइसोलेट होगा अलग होगा और उसमें वेरिएशन आएगी, तभी तो नए स्पीशीज का फॉर्मेशन होगा। So here the answer will be option number C. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, man is a member of which order and belongs to which family in the following, जल्दी से बताइए। चलिए जल्दी से बताइए। Man is a member of which order and, uh, belongs to which family in the following, जल्दी से बताइए। ऑर्डर और फैमिली। यदि मैन की जब यहाँ पे बात हो रही है, यानी कि हमारी बात हो रही है, मैन का जो बायोलॉजिकल नेम होगा, मैंने आप लोगों को बताया हुआ होगा क्लास इलेवेंथ में मैंने आपको बताया हुआ था कि जो इसका बायोलॉजिकल नेम की यदि बात करेंगे तो इसका बायोलॉजिकल नेम क्या होगा, होमो सेपियंस। ठीक है, होमो सेपियंस, होमो सेपियंस। अब इनका यानी कि मैन का, यानी कि हमारा, हम किस ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, तो हम जो ऑर्डर से बिलोंग करते हैं वो हमारा ऑर्डर है प्राइमेट्स, और जो हमारा फैमिली है वो है Hominidae. So here the answer will be option number C. ठीक है, इस बात को याद रखिएगा। Next, Dryopithecus is more similar to, जल्दी से बताइए इसका आंसर। ड्रायोपिथिकस किससे मिलते जुलते थे? एप, लंगूर से, लंगूर के जैसे दिखते थे, गोरिल्ला के जैसे दिखते थे, चिंपैंजी के जैसे दिखते थे, या फिर मैन के जैसे दिखते थे? जल्दी से इसका आंसर दीजिए। जो ड्रायोपिथिकस थे वो किसके जैसे दिखते थे? फटाफट से आंसर दीजिए, जल्दी जल्दी। Question number twelve, twelve, Aastha A, Muskan A, Rinki A, Kanchan A. ठीक है, चलिए, हाँ जी, याद कीजिए जब मैंने आपको एवोल्यूशन ऑफ मैन बताया हुआ होगा, ठीक है, जब मैंने आपको एवोल्यूशन ऑफ मैन बताया हुआ होगा, यानी कि मैन की उत्पत्ति कैसे हुई, तो सबसे पहले आप, मैंने आपको बताया हुआ होगा कि सबसे पहले ड्रायोपिथिकस, ठीक है, ड्रायोपिथिकस ये किसके जैसे दिखते थे? एप के जैसे, यानी कि लंगूर के जैसे दिखते थे। जो ड्रायोपिथिकस थे वो एप लाइक दिखते थे, यानी कि लंगूर के जैसे दिखते थे। उसके बाद आए रामापिथिकस, ठीक है, उसके बाद आए रामापिथिकस, रामापिथिकस के बाद आए ऑस्ट्रेलोपिथिकस, ऑस्ट्रेलोपिथिकस। इसके बाद कोई बताएगा कौन आए, जल्दी से बताइए तो। अब बताइए, अब आंसर दो। Dryopithecus, Ramapithecus, Australopithecus, Homo habilis, Aastha Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens. Very good Aastha. Dryopithecus, Ramapithecus, Australopithecus, ठीक है, उसके बाद Homo habilis, Homo habilis, Homo habilis, next Homo erectus, Homo erectus, next Homo sapiens, ठीक है, होमो सेपियंस यानी कि मैन। अब उस होमो सेपियंस में भी जो हम लोग हैं, तो हम लोग भी क्या है, होमो सेपियंस, लेकिन उसमें भी हम लोग क्या हो गए हैं, मॉडर्न मैन, ठीक है, हम लोग क्या हो गए हैं, मॉडर्न मैन। इस चार्ट को याद रखिएगा, जिनको नहीं पता है वही वो भी लिख लीजिए, ठीक है, लिख लीजिए इस चीज को। क्रेनियल कैपेसिटी, अब इनकी क्रेनियल कैपेसिटी क्या थी, कौन बताएगा? होमो हैबिलिस की क्रेनियल कैपेसिटी को कौन बताएगा, जल्दी से बताइए। आस्था, होमो हैबिलिस की जो क्रेनियल कैपेसिटी है उसको बताइए तो। होमो हैबिलिस की क्रेनियल कैपेसिटी, आस्था, होमो हैबिलिस की क्रेनियल कैपेसिटी फटाफट, किस किस को याद है? होमो हैबिलिस की क्रेनियल कैपेसिटी, होमो हैबिलिस की क्रेनियल कैपेसिटी, होमो हैबिलिस की क्रेनियल कैपेसिटी, वेरी गुड आस्था। साढ़े छः सौ से आठ हज़ार नहीं, चलो, गलती से हो गया, साढ़े छः सौ से, साढ़े छः सौ से आठ सौ, ठीक है। जो होमो हैबिलिस है उसकी क्रेनियल कैपेसिटी साढ़े छः सौ से आठ सौ होती है, इस बात को याद रखिएगा। होमो इरेक्टस का बताइए, होमो इरेक्टस का क्रेनियल कैपेसिटी, होमो इरेक्टस का cranial capacity, very good Aastha. Homo erectus का क्रेनियल कैपेसिटी, होमो इरेक्टस का क्रेनियल कैपेसिटी, 900, वेरी गुड, 900 सीसी, ठीक है। होमोसेपियंस का आस्था 1400, वेरी गुड, 1400 सीसी, ठीक है। मॉडर्न मैन का 1600 सीसी। अच्छा, ऑस्ट्रेलोपिथिकस का, ऑस्ट्रेलोपिथिकस का भी बता दीजिए, साढ़े पाँच सौ सीसी, ऑस्ट्रेलोपिथिकस 550 सीसी, ठीक है। इसको याद रखिएगा। जो एवोल्यूशन ऑफ मैन की जब बात करेंगे, ठीक है, तो एवोल्यूशन ऑफ मैन में ड्रायोपिथिकस एप लाइक थे, उसके बाद ऑस्ट्रेलोपिथिकस, उन्हीं को जनरली जनरल टर्म में, अ, रामापिथिकस भी कहते हैं, जिनकी क्रेनियल कैपेसिटी थी 500 टू, अ, सॉरी, 550 क्रेनियल कैपेसिटी। उसके बाद आए होमो हैबिलिस, जिनकी क्रेनियल कैपेसिटी थी साढ़े छह सौ से 800। उसके बाद आए होमो इरेक्टस, जिनकी क्रेनियल कैपेसिटी थी 900 सीसी। उसके बाद आए होमो सेपियंस, जिनकी क्रेनियल कैपेसिटी 1400 सीसी है। और सबसे लास्ट में मॉडर्न मैन, यानी कि हम लोग, हमारी क्रेनियल कैपेसिटी 1600 या फिर साढ़े सोलह सौ भी कह सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर सामने में है, ड्रायोपिथिकस किसके जैसे दिखते थे, ape like. So here the answer will be option number A. चलिए next, age of evolution of man is measured by, ठीक है, मैन के जो एवोल्यूशन का जो एज था उस चीज, उसे किस चीज से मेजर किया जाता है, जल्दी से बताइए किस चीज से मेजर किया जाता है इस चीज को, जल्दी से किस चीज से मेजर किया जाता है इसे। D Aastha, sorry Muskan D, Aastha D, yes. जो, अ, मैन का जो एवोल्यूशन है इसके एज को मेजर किया जाता है रेडियो एक्टिव डेटिंग के द्वारा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, डायनासोर्स आर, मैंने अभी अभी ही बताया था कि, आ, जब बात करेंगे एक्सटिंक्ट की, एक्सटिंक्ट का मतलब देखिए, एक्सटिंक्ट का मतलब गायब होना, गायब होना मतलब कंप्लीटली गायब हो जाना, यानी कि दोबारा इस पृथ्वी पे नहीं आएँगे वो, उसी को बोला जाता है एक्सटिंक्ट। तो यहाँ पे डायनासोर क्या, डायनासोर का मैंने अभी बताया था, डायनासोर डोडो दोनों ही क्या हो चुके हैं, एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, यानी कि हमारे पृथ्वी से जा चुके हैं। तो यहाँ पे दो बार, दो जगह तो है, यहाँ पे भी एक्सटिंक्ट है और यहाँ पे भी एक्सटिंक्ट है। जो डायनासोर है, अब डायनासोर रेप्टाइल्स है या फिर एम्फीबियंस है। So dinosaur is a reptile. So here the answer will be option number B, dinosaurs are extinct reptiles. ठीक है जी, क्लियर, आगे बढ़े। चलिए नेक्स्ट, कोई, Cainozoic era is known as, ठीक है, कोइनोज-, कोइनोजोइक एरा यानी कि उस टाइम को जो कोइनोजोइक एरा है ये किसको बोला जाता था? तो जो एम, जो मैमल्स और मॉडर्न फ्लो, फ्लोरा, याद कीजिए क्लास इलेवेंथ में द लिविंग वर्ल्ड में पढ़े होंगे एक flora and fauna, flora and fauna, ठीक है, प्लांट से रिलेशन, फौना, फ्लोरा यानी कि एनिमल से, तो मैमल्स और मॉडर्न फ्लोरा जो थे उनके एज को बोला जाता था कोइनोजोइक एरा। सो याद रखिएगा 15 का आंसर होगा option number A. Next, which of the following is used as an atmospheric pollution indicator? कौन बताएगा इसका आंसर? जल्दी से बताइए इसका answer. Atmos, uh, which of the following is used as an atmospheric pollution indicator? इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि एटमॉस्फेरिक पॉल्यूशन को इंडिकेट करता है? ठीक है, जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर सी का, अ, रिंकी बी, आस्था बी, मुस्कान बी, क्योंकि हम चैप्टर के कोई बात नहीं कंचन, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि एटमॉस्फेरिक पॉल्यूशन को इंडिकेट करता है। ठीक है, देखिए ये वाला यहाँ पे, यहाँ पे आपको ब-, जो genetics है, genetics में भी मैंने बताया हुआ था कि जो पॉल्यूशन का इंडिकेटर होता है, ठीक है, याद रखिएगा बहुत कॉमन क्वेश्चन है, बहुत बार बोर्ड ने इस चीज को पूछा है कि जो पॉल्यूशन का इंडिकेटर है वो लाइकेन्स को बोला जाता है। ये आपको मैंने genetics में भी बताया हुआ होगा, बायोटेक में भी ये है और इकोलॉजी में भी ये है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, इस चीज को याद रखिएगा। जो पॉल्यूशन इंडिकेटर होता है वो किसको बोला जाता है? लाइकेन्स को। ये क्या करते हैं, जो एटमॉस्फेयर में जो पॉल्यूशन है उसको इंडिकेट करता है। So here the answer will be option number B. चलिए next, paleontological evidences for evolution refer to the, यानी कि यहाँ पे बोल रहा है कि जो पैलियोन्टोलॉजिकल एविडेंसेस हैं एवोल्यूशन के लिए, इसको कौन रेफर करता है। ठीक है, देखिए जो पैलियोन्टोलॉजिकल एविडेंसेस होता है वो किनको बोला जाता है, जनरली वो यहाँ पे पूछ रहा है। ठीक है, जब एवोल्यूशन की बात आती है, एवोल्यूशन मैंने क्या बताया कि जो एवोल्यूशन क्या है, एक परिवर्तन है, एक चेंजिंग है, जो कि धीरे-धीरे लेस जो चेंजेस थे उनसे धीरे-धीरे ज्यादा जो चेंजेस आती गई उसी को क्या बोलते हैं, एवोल्यूशन। ठीक है, तो जो एवोल्यूशन, मान लीजिए कि मैं, मान लीजिए कि कोई ये बोल दे कि पहले, पहले के जो लोग थे उनका फेस एकदम बंदर के जैसे था, एप के जैसे था, चिंपैंजी के जैसे था, गोरिल्ला के जैसे था। तो इसको जब साइंस होता है, साइंस एक ही चीज माँगता है, प्रूफ, ठीक है। तो वो अफ्रीका में या फिर अफ्रीका के चट्टानों में या फिर और भी जो देश हैं वहाँ के चट्टानों में क्या जीवाश्म मिले, यानी कि फॉसिल्स मिले। और जो फॉसिल्स मिले, स्केलेटन्स मिला, जो कंकाल मिला, तो पहले के टाइम का, जैसे बहुत पहले के टाइम में क्या थी, पहले के टाइम में तो ऐसा था नहीं कि इतनी संस्कृत, इतनी इतनी, इतनी संस्कृत हिंदी लोगों को आती थी कि वहाँ पे उनका अंतिम, अंतिम संस्कार हो या फिर उनको दफना, मतलब कि एक रीति रिवाज के द्वारा किया जाए, तो वो लोग क्या, वो लोग क्या करते थे, दफना देते थे। या फिर जैसे मान लीजिए कि कोई, कोई आदमी है, अब उस आदमी को शेर ने खा लिया तो उसके हड्डी को तो चबा खाएगा नहीं, वो उसके, वो उसका पूरा का पूरा मांस, मा, जो वो उसका पूरा का पूरा मांस खा जाएगा, तो जो उसका हड्डी है वो क्या हो जाएगा, वो मिट्टी के अंदर चला जाएगा। तो वो सब जो अभी जो साइंटिस्ट को मिले तो उनसे उन्होंने पता लगाया, उन्होंने अनुमान लगाया कि ये पहले के जो लोग थे वो इस तरीके के होते थे, तो पहले से अभी में ये चेंजेस हुआ, ठीक है। सो पैलियोन्टोलॉजिकल एविडेंसेस किसको एक बोला जाएगा, जीवाश्म यानी कि ईंधन, या सॉरी जीवाश्म यानी कि fossils. So here the answer will be option number C. So सत्रह का आंसर होगा सी। चले आगे बढ़े, चलिए next, next analogous organ arises due to, जो एनालोगस ऑर्गन होगा वो किसके द्वारा अराइज होगा, जल्दी से बताइए, ठीक है, जल्दी से बताइए इसका आंसर। आस्था, कंचन, मुस्कान, आस्था का पहले ही आंसर तैयार हो जाता है, वाह बहुत बढ़िया। चलिए देखिए, जब मैंने बताया कि जो होमोलोगस थे, जो होमोलोगस ऑर्गन था, ठीक है, होमोलोगस ऑर्गन, होमोलोगस ऑर्गन का कनेक्शन किससे था, होमोलोगस का था डाइवर्जेंट वाले से, ठीक है, डाइवर्जेंट वाले से, यानी कि उसमें क्या हो रहा था, सेम ओरिजिन या फिर एंसेस्टर, जो उसका ओरिजिन है या फिर एंसेस्टर है, वो ओरिजिन या फिर एंसेस्टर क्या है, सेम है, लेकिन उनका फंक्शन क्या है, अलग है, ठीक है। लेकिन जो एनालोगस ऑर्गन होते हैं, जो एनालोगस ऑर्गन होते हैं, एनालोगस ऑर्गन, वे अपना संबंध किससे रखते हैं, कॉन्वर्जेंट से, ठीक है, कॉन्वर्जेंट। यानी कि यहाँ पे क्या होता है कि आ, यहाँ पे क्या होगा, यदि ओरिजिन की बात करेंगे तो ओरिजिन होगा डिफरेंट ठीक है, लेकिन वहीं यदि फंक्शन की बात करें तो फंक्शन क्या होगा, सेम। ठीक है, याद रखने का एक ये भी तरीका है, डाइवर्जेंट, डाइवर्स, डाइवर्सिटी मतलब विभिन्नताएँ, डाइवर्स मतलब फैलाना। ठीक है, तो डाइवर्स मतलब फैलाना, ओरिजिन तो सेम है लेकिन वो क्या कर रहा है, फंक्शन उसके बहुत सारे हैं, इधर उधर पूरा फैला रहा है अपने फंक्शंस को, यानी कि उसके फंक्शन बहुत से हैं। तो याद रखने का एक ये भी तरीका है, डाइवर्जेंट मतलब कि उसका क्या होगा, ओरिजिन तो सेम होगा लेकिन फंक्शन एकदम डिफरेंट डिफरेंट होगा। ठीक है, लेकिन जब बात करेंगे एनालोगस ऑर्गन की जो कि संबंध रखते हैं कन्वर्जेंट से, तो उनमें क्या होगा, कन्वर्जेंट मतलब कम हो रहा है, तो ओरिजिन तो बहुत सारा है एकदम उधर से ओरिजिन यहाँ से यहाँ से, लेकिन उनका जो फंक्शन है वो एकदम बिल्कुल सेम है। So here the answer will be option number, बताइए, analogous organ convergent. So here the answer will be option number D. ठीक है, चलिए आगे बढ़े। Next, which type of selection is industrial melanism observed in moth Biston betularia? जो एक मोथ था बिस्टन बिटुलेरिया, ठीक है, उसका जो इंडस्ट्रियल मेलानिज्म की बात करेंगे तो उसमें किस टाइप का सिलेक्शन पाया गया? तीन टाइप का होता है, एक होता है स्टेबिलाईजिंग, डायरेक्शनल और एक होता है डिसरप्टिव। डायरेक्शनल का मतलब क्या होता है कि यानी कि जो एक बार, देखिए डायरेक्शनल का मतलब क्या होता है कि जो एक बार एक जो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जो चीज चला गया वो क्या होगा, यानी कि जो चीज वहाँ पे उस एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में चला गया तो उसके बाद यानी कि देखिए ए है, जब क्या हुआ ये ए से कोई कैरेक्टर क्या हुआ बी में गया, ठीक है, तो क्या होगा बी से सी में भी जाएगा, सी से डी में भी जाएगा और डी से ई में भी आएगा। ठीक है, यानी कि यहाँ पे क्या है एक डायरेक्शन हो गया। ठीक है, यानी कि यहाँ पे डायरेक्शन हो गया, ये नहीं होगा कि गैप होगा या फिर ये नहीं होगा कि पीछे की ओर, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। यदि एक जनरेशन से कोई कैरेक्टर दूसरे जनरेशन में पास हो गया तो फिर वो दूसरे जनरेशन से तीसरे जनरेशन में जाएगा और तीसरे से चौथे और चौथे से पांचवे। सो यहाँ पे बोल रहा है कि इंडस्ट्रियल मेलानिज्म की जब बात करेंगे तो उनमें किस टाइप का सिलेक्शन जो है वो पाया जाएगा। तो here the answer will be option number B, उनमें क्या होगा डायरेक्शनल टाइप ऑफ सिलेक्शन पाया जाएगा। ठीक है जी, क्लियर। चले आगे बढ़ते हैं।
Next, de Vries gave his mutation theory on organic evolution while working on. जो डी व्रीज थे, जिन, जिनका पूरा नाम है Hugo de Vries, Hugo de Vries क्या थे, उन्होंने जो म्यूटेशन का जो सिद्धांत दिया वो किस, वो जब वो ऑर्गेनिक एवोल्यूशन के बेसिस पे जो वो म्यूटेशन थ्योरी का सिद्धांत दिए हुए थे, तब वो किस चीज पे वर्क कर रहे थे? सो तब वो वर्क कर रहे थे ऑइनिथेरा लेमार्कियाना। इस चीज को याद रखिएगा, ठीक है। चलिए next 21, Haeckel's theory of recapitulation means that, ठीक है। अब यहाँ पे बोल रहा है जो रिकैप, जो रिकैपि-, रिकैपिटुलेशन का जो हैकल्स थ्योरी था उसका मतलब क्या होता है, तो उसमें progeny of an organism resemble its parent, यानी किसी ऑर्गेनिज्म का प्रोजेनी यानी कि जो नया संतति है, क्या वो अपने पेरेंट्स को रिजेंबल कर रहा था? नो। रीजनरेशन हो रहा था? No. All organism begin their life from one cell, यानी कि जितने भी ऑर्गेनिज्म है वो अपने लाइफ को वन सेल से स्टार्ट करते हैं, तो नो। बचा है कौन सा? ऑन्टोजेनी रिपीट्स फाइलोजेनी, यानी कि जो ऑन्टोजेनी होता है वो क्या करता है, फाइलोजेनी को कॉन्टिन्यूअस कॉन्टिन्यूअस टाइम वो रिपीट करता रहता है। So here the answer will be option number A, ठीक है। चले आगे बढ़े। Next, the idea of survival of fittest was given by, ठीक है, the idea of survival of the fittest was given by, answer दीजिए question number 21, question number 21, question number 21, question number 20, sorry question number 22, 22 का आंसर दीजिए। The idea of survival of the fittest was given by, 22 का Rinki D, Kanchan D, Rinki D दे दी तो कंचन भी डी दे दी, और मुस्कान तो सी पे ही चली गई।
Aastha A, yes, the answer will be option number A. ठीक है, कैसे देखिए, idea of survival of fittest, survival of the fittest, ठीक है, यानी कि जो मैंने अभी बताया हुआ था कि वो, वो किसी कंडीशन में अपने आप को सर्वाइव कर पाए, अपने आप को वहाँ पे फिट कर पाए, ये आइडिया कौन दिए हुए थे? तो ये आइडिया था चार्ल्स डार्विन का, इस चीज को याद रखिएगा। ठीक है, next, primary source of allelic variation is, जो मेन सोर्स होता है एलीलिक वेरिएशन, एलीलिक, एलील, जो जीन का जो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म होता है इसको क्या बोलते हैं? एलील। तो एलील के अंदर जो वेरिएशन आते हैं, एलील के अंदर जो वेरिएशन आते हैं उनका प्राइमरी सोर्स क्या होता है, उनका मेन सोर्स क्या होता है? Independent assortment no, polyploidy no, mutation no. Mutation उसका प्राइमरी सोर्स थोड़ी ना होता है, क्योंकि यदि म्यूटेशन होगा <clears throat> तो वहाँ पे तो उसको बहुत सारी चेंजेस आ जाएगी। ठीक है, जैसे कि उसका हो सकता है कि उसका फिनोटाइप भी चेंज होगा, हो जाएगा, जीनोटाइप भी चेंज हो जाएगा, यानी कि ओवरऑल उस, उसमें बहुत सी चेंजेस आएगी। लेकिन यहाँ पे वो बोल रहा है प्राइमरी सोर्स की, मेन सोर्स की, क्योंकि जो एलीलिक वेरिएशन आएगा म्यूटेशन के द्वारा यदि आएगा तो उसका फिनोटाइप चेंज हो जाएगा। तो ऐसा तो है नहीं कि ये म्यूटेशन सभी में होगा, ऑलमोस्ट टाइम होगा, नो, तो ये तो होगा नहीं जनरल केसेस में। तो जनरल केस में होगा क्या? रिकॉम्बिनेशन, यानी कि वहाँ पे क्या होगा कि जब जिस जो जीन जब कोई दूसरे जीन के साथ रिक-, जो, अ, कोई एक जीन है वो दूसरे जीन के साथ क्या करेगा, कंबाइन करेगा, फ्यूज करेगा, तो वो क्या करेगा, तो उसमें जितने प्रकार के जीन्स के साथ जो जो अलग-अलग प्रकार के जीन्स के साथ जो कॉम्बिनेशन बनाएँगे तो उनका क्या होगा, कैरेक्टर उसके अकॉर्डिंग होगा। सो एलीलिक वेरिएशन का जो प्राइमरी सोर्स होगा वो होगा रिकॉम्बिनेशन। ठीक है, वो होगा रिकॉम्बिनेशन। ओ नो, वो ऑप्शन गलत था। ठीक है, चलिए क्लियर है यहाँ तक, आगे बढ़े। चलिए next, the theory of chemical evolution of was was proposed by. कोई बात नहीं रिंकी, कोई बात नहीं, होता है, कोई बात नहीं, लेकिन ये वो वाला देखिए बुक में कोई भी आप किसी भी पब्लिकेशन का बुक पढ़िए, मैं अगेन बोल देता हूँ क्योंकि आप लोगों का बोर्ड का एग्जाम है, यहाँ से आपको मार्कशीट मिलने वाला है बोर्ड वाला। ठीक है, तो बुक आप किसी का भी पढ़िए उससे कोई मैटर नहीं है, चाहे एक इस पब्लिकेशन का, किसी भी पब्लिकेशन का, लेकिन जो उसका आंसर है, बहुत से ऐसे पब्लिकेशंस होते हैं जिनमें आंसर्स गलत होते हैं। ठीक है, सो, जो आपको टीचर पढ़ाए हुए हैं, जो आपको मैंने पढ़ाया हुआ है, वो वाला देखिए, ठीक है, या फिर बुक में देखिए, बट उसके आंसर्स को मत देखिए क्योंकि उसमें बहुत से आंसर गलत होते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे क्या बोल रहा है, the theory of chemical evolution of life was proposed by, ठीक है, यानी कि याद कीजिए जब मैंने आपको एक, जब मैंने आपको पढ़ाया हुआ होगा ओपेरॉन और हेल्डेन मॉडल, जब मैंने आपको पढ़ाया हुआ होगा ओपेरॉन एंड हेल्डेन मॉडल, तो मैंने बताया हुआ होगा कि उन्होंने क्या बताया हुआ था कि सबसे पहले क्या हो, कि सबसे पहले पृथ्वी पे क्या हुई कि इनऑर्गेनिक सब्सटेंस का फॉर्मेशन हुआ। इनऑर्गेनिक सब्सटेंस में क्या हुआ कि जैसे जब मैंने आपको पढ़ाया हुआ होगा तो मैंने बताया हुआ होगा कि जो ओरिजिन ऑफ जो लाइफ का जो ओरिजिन हुआ तो उस टाइम में सबसे पहले ऑक्सीजन नहीं था, ऑक्सीजन की कमी थी। तो वहां पे क्या हुआ, वाटर भी उतना नहीं था लेकिन वाटर वेपर था, कहाँ पे, अर्थ के सरफेस पे, ठीक है। तो पहले गर, पहले गर्मी बहुत ज्यादा थी, तो क्या हुआ धीरे धीरे कि जो सनलाइट हुआ, सनलाइट जैसे मान लीजिए कि जो वाटर है, ठीक है, एच टू ओ है, चाहे वो लिक्विड के फॉर्म में हो यानी कि पानी के फॉर्म में हो, सॉलिड यानी कि आइस के फॉर्म में हो, चाहे वो गैस के फॉर्म में यानी कि वाटर वेपर के फॉर्म में हो, किसी के भी फॉर्म में हो, तो उनका क्या होगा, जो फॉर्मूला होगा क्या होगा, एच टू ओ। और यदि आपको पता होगा कि ऑर्गेनिक कंपाउंड किसको बोलेंगे, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री मतलब कार्बनिक केमिस्ट्री, यानी कि उसमें मेन आपको किस चीज के बारे में पढ़ना है, कार्बन के बारे में। यदि कार्बन नहीं है, ऑर्गेनिक नहीं है, तो सबसे पहले क्या था, इनऑर्गेनिक चीजें। अब जो इनऑर्गेनिक चीजें तो ये किसके फॉर्म में थी, वाटर वेपर के फॉर्म में। तो जब वो वाटर वेपर के फॉर्म में थी तो सनलाइट ने क्या किया, जो सूर्य की जो रोशनी थी उसने क्या किया, इस, इस एच टू ओ को, इस वाटर वेपर को तोड़ दिया। किस किस में, एक ऑक्सीजन में तोड़ दिया और सॉरी हाइड्रोजन में और ऑक्सीजन, इन दोनों में तोड़ दिया, ठीक है। तो ये जो केमिकल एवोल्यूशन, जो लाइफ का केमिकल एवोल्यूशन है, तो उसमें बताया गया कि सबसे पहले जो अर्थ पे आया वो क्या आया, इनऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक मटेरियल आया, इनऑर्गेनिक से फिर ऑर्गेनिक आया, और ऑर्गेनिक के बाद क्या हुआ, जो जीवन की उत्पत्ति हुई, यानी कि लाइफ का, लाइफ का ओरिजिन हुआ, ठीक है। तो ये जो केमिकल एवोल्यूशन ऑफ लाइफ है, ये कौन दिए हुए थे, कौन प्रपोज किए हुए थे, तो ओपेरॉन और हेल्डेन ने इस चीज को प्रपोज किया था, और एस एल मिलर ने अपने प्रैक्टिकल के द्वारा, एक्सपेरिमेंट के द्वारा इनके, इनके कही, कही हुई बातों को प्रूव किया था, ठीक है जी। चलिए चले।
चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे 25, the role of natural selection regarding Biston betularia was established by, जल्दी से बताइए इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 25 का आंसर बताइए। The role of natural selection regarding Biston betularia was established by, ठीक है, यानी कि बिस्टन बिटुलेरिया, बिस्टन बिटुलेरिया से रिलेटेड जो नेचुरल, नेचुरल सिलेक्शन में जो रोल था वो किसका रोल था? So the answer will be Kettlewell, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए next, Stanley Miller, Stanley Miller proposed origin of life by, Stanley S Lee L, यही तो है एस एल मिलर। तो एस एल मिलर जो प्रपोज किए थे ओरिजिन ऑफ लाइफ, किसके बेसिस पे, किसके द्वारा किए हुए थे? सो, अभी अभी ठीक 2 मिनट पहले ही इससे एक क्वेश्चन के एक के एक क्वेश्चन पहले जो मैंने बताया कि जो ओपेरन और हेल्डेन का जो मॉडल उन्होंने जो बताया हुआ था उसको जो प्रैक्टिकली प्रूव किए वो कौन थे? स्टेनली मिलर, यानी कि एस एल मिलर। तो ये जो एस एल मिलर थे इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो प्रूव किया तो केमिकल्स बना करके जो इनऑर्गेनिक था उसको क्या किए, एक, एक उनका एक मशीन था, ठीक है, जो जिसका एक फोटो भी एनसीईआरटी के बुक में होगा, उसके द्वारा वो इनऑर्गेनिक से ऑर्गेनिक चीज को बनाए, यानी कि केमिकल्स का यहाँ पे सिंथेसिस, सिंथेसिस मतलब बनाना, तो यहाँ पे केमिकल का, केमिकल्स को बना बना करके ये प्रूव किए कि इनऑर्गेनिक चीजों से ऑर्गेनिक चीजों का निर्माण हुआ और ऑर्गेनिक से फिर धीरे धीरे क्या हुआ, जीवन की उत्पत्ति हुई, जो कि एस एल मिलर साहब बोले हुए थे। सो उनका जो बेसिस था वो क्या था, केमिकल सिंथेसिस, ठीक है। चले आगे बढ़े, next, first cell produced on earth, जल्दी से बताइए इसका आंसर। जो सबसे पहला सेल अर्थ पे प्रोड्यूस किया गया था, first cell produce on earth, पहला सेल जो कि अर्थ पे प्रो-, प्रोड्यूस हुआ था, जो कि अर्थ पे मिला था, फैसल गेमर 26 का ए, यस, जो सबसे पहला सेल था जो कि अर्थ पे मिला था वो था प्रोटोबायोन्ट, ठीक है। So answer will be option number A. Next, Darwin travelled in, uh, Darwin travelled in which ship, ठीक है। डार्विन जो थे जब वो एक्सपेरिमेंट कर रहे थे तो वो एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड, अ, जाते थे, घूमते थे, तो वहाँ पे वो किस शिप के द्वारा वो ट्रेवल कर रहे थे? टाइटैनिक, ठीक है, टाइटैनिक में किए होते तो हो गया एक्सपेरिमेंट, ठीक है। तो टाइटैनिक नो, इस पे मत जाइएगा, सभी क-, सभी को इस पे बहुत ध्यान होगा टाइटैनिक पे, ठीक है। जो वो जो जिस शिप से वो ट्रेवल किए थे उस शिप का नाम है H M S Beagle. So here the answer will be option number C, ठीक है। इस चैप्टर में कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि कंसेप्चुअल भी है, बट इस चैप्टर में कंटेंट ज्यादा है, यानी कि याद रखने वाली भी चीजें ज्यादा है। सो याद रखिएगा, बहुत जो जो याद करने वाला चीज है या इन, इस चैप्टर में वैसे बहुत ज्यादा है याद करने वाला चीज, सो उसको भूलिएगा मत, चाहे आप उसको शॉर्ट नोट के फॉर्म में बना लीजिए, लेकिन उस चीज को बना लीजिए जो कि आपको एग्जाम में लास्ट टाइम में काम आएगा, ठीक है। और वैसे भी सबसे पहला एग्जाम मेरे ही सब्जेक्ट का है, बायोलॉजी का ही है, सो बी अवेयर, पहला एग्जाम होगा, क्लास ट्वेल्थ का पहला एग्जाम होगा, ठीक है। थोड़ा सा सस्पेंस भी रहेगा, लेकिन अच्छे से एग्जाम देना है। सो अभी भी आपके पास, अब, अब आपके पास उतना वक्त नहीं है, जो पढ़ लिया सो पढ़ लियो, नया चीज़ तो नहीं पढ़ पाओगे, बट रिवीजन करते रहिए और क्वेश्चन जो मैं प्रैक्टिस करवा रहा हूँ उस चीज़ को प्रैक्टिस कीजिए। ऑब्जेक्टिव यहाँ से आपके लिए काफ़ी हो जाएगा, बाकी सब्जेक्टिव का भी मैंने गेस दे दिया हुआ है, उसका भी कुछ यहाँ पे प्रैक्टिस करवा देंगे, बता देंगे कैसे क्या करना है। एग्जाम तक मैं आपको गाइड करूंगा, डोंट वरी। एग्जाम में बस आपको 90 टू 95 प्लस मार्क्स लाना है, ये दिमाग में याद रहे। चलिए हो गया, नेक्स्ट आगे बढ़े। Okay, as per neo Darwinism which is mainly responsible for evolution, ठीक है, यानी कि नियो डार्विनिज्म के अकॉर्डिंग कौन सा ऐसा है जो कि एवोल्यूशन के लिए सबसे ज्यादा रिस्पॉन्सिबल है, जल्दी से बताइए इसका आंसर। 29 का आंसर क्या होगा नियो डार्विनिज्म के अकॉर्डिंग, ठीक है। नियो डार्विनिज्म ऐसा नहीं है कि जो एस एल मिलर बोल दिए थे वही सही है, क्योंकि एवोल्यूशन ऑफ लाइफ के बारे में बहुत से साइंटिस्ट आए थे, सब कुछ ना कुछ बोले हुए थे, ठीक है। तो यहाँ पे भी इसका दूसरे साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग कुछ अलग हो सकता है, लेकिन यहाँ पे जो है वो नियो डार्विनिज्म के अकॉर्डिंग एवोल्यूशन के लिए सबसे जो मेन रिस्पॉन्सिबल है वो कौन है, उसका नाम बताइए, उसका आंसर बताइए जल्दी से। आस्था बी, मुस्कान सी, नेहा मस फाइव फाइव फाइव, मस्ती विद स्टडी। सर ऑब्जेक्टिव कहाँ मिलेगा? आ, जिनको ऑब्जेक्टिव गेस चाहिए, आ, डिस्क्रिप्शन में मेरा सोशल मीडिया का अकाउंट होगा, ठीक है, इंस्टाग्राम, फेसबुक या फिर मेरे व्हाट्सएप पे भी आप मैसेज कर सकते हो, मैं आपको भेज दूंगा सब्जेक्टिव गेस, ठीक है।
चलिए, तो नियो डार्विनिज्म के अकॉर्डिंग एवोल्यूशन के लिए सबसे मेन जो रिस्पॉन्सिबल होता है वो होता है नेचुरल सिलेक्शन, ठीक है। चलिए next question number 30, missing link in evolution. जो एवोल्यूशन में सबसे मिसिंग लिंक जो है वो क्या है? पेरिपेटस ये है लिंक, लिमुलस ये भी है, फेरेटिमा ये भी है, बट ये जो आर्कियोप्टेरिक्स है ये एवोल्यूशन में एक मिसिंग लिंक है, इस बात को याद रखिएगा। Next, convergent evolution of two species is associated with, ठीक है, जो इसमें बोल रहा है कॉन्वर्जेंट एवोल्यूशन जो है दो स्पीशीज के बीच में वो किससे एसोसिएटेड है? Option question number 31 answer दीजिए। Question number 31, homologous, homologous divergent, ठीक है, याद रखिएगा एच डी। जब वीडियो देख रहे हो ना, एच डी क्वालिटी का कैमरा है, तो H D, sorry H D से भी ज़्यादा हाई पावर का कैमरा है ये, तो एच डी होमोलोगस और डाइवर्जेंट, ठीक है, और उसके अपोजिट में एक होगा बचा सी और ए, कॉन्वर्जेंट यानी कि analogous. So here the answer will be option number A. अभी मैंने इसको डिटेल में बताया है, ठीक है। चलिए next, theory of pangenesis was given by. Pangenesis का जो थ्योरी था वो कौन दिए हुए थे, जल्दी से बताइए। पैनजेनेसिस का थ्योरी कौन दिए हुए थे? Who gave the theory of pangenesis? Who gave the theory of pangenesis? जल्दी से बताइए। पैनजेनेसिस, पैनजेनेसिस इसकी थ्योरी कौन दिए हुए थे? Aastha A, Muskan A, Rinki A, Neha C. No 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 no. 32, theory of pangenesis was given by, जो पैनजेनेसिस का सिद्धांत है वो दिए हुए थे चार्ल्स डार्विन। अब ये तो डायरेक्टली, डायरेक्टली ये थ्योरेटिकल है, इसको तो आपको याद रखना ही पड़ेगा। जो पैनजेनेसिस का सिद्धांत था वो दिए हुए थे डार्विन, ठीक है। चलिए next, the theory of natural selection was given by, ठीक है, the theory of natural selection was given by, अभी ठीक पहले नेचुरल सिलेक्शन बताया हूं, तो नेचुरल सिलेक्शन का जो थ्योरी है वो कौन दिए हुए थे, जल्दी से बताइए। नेचुरल सिलेक्शन का थ्योरी कौन दिए हुए थे?
जब देखो तब एक ही scientist Charles Darwin, Charles Darwin, Charles Darwin. याद रखिएगा नेचुरल सिलेक्शन का जो थ्योरी है ये दिए हुए थे चार्ल्स डार्विन। तो हम कह सकते हैं कि जो एवोल्यूशन ऑफ लाइफ है इसमें चार्ल्स डार्विन का बहुत ही बड़ा योगदान है। अब बताइए, अब यहां से बताइए, ठीक है। 34, which is not a vestigial organ in man, which is not a vestigial organ in man, which is not a vestigial organ in man, ठीक है। इनमें से कौन सा ऐसा मैन में वेस्टिजियल ऑर्गन नहीं है? और वेस्टिजियल ऑर्गन का मतलब मैंने बताया हुआ था जिसका हमारे बॉडी में कोई यूज नहीं है, ठीक है। जैसे निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन, इसका भी हमारे बॉडी में कोई यूज नहीं है। टेल वर्टिब्रेट्स, जो वर्टिब्रेट्स में जो टेल पाए जाते हैं या फिर टेल का जो थोड़ा सा अंश है वो, तो उनका भी कोई यूज नहीं है। और तीसरा वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं अपेंडिक्स, जो सुने होंगे कि अपेंडिक्स का ऑपरेशन है, सुने होंगे, बहुत मूवी भी आई है जिसमें देखे होंगे कि जब किसी हॉस्पिटल के बारे में दिखा रहे होते हैं कि हॉस्पिटल में कुछ गड़बड़ सड़बड़ होता है तो वहाँ पे बच्चा जाता है ट्रीटमेंट के लिए, ठीक है, तो उसको दवा दे करके बोला जाता है कि इसको अपेंडिक्स का प्रॉब्लम है, पेट में दर्द बहुत तेज स्टार्ट हो रहा है, और वहाँ पे किडनी विडनी निकाल लेते हैं, ये सब बात बहुत चीज़ ऐसी होती है, ठीक है। सो यहाँ पे क्या बोल, ये वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, ठीक है, इसका भी हमारे बॉडी में कोई यूज़ नहीं है, इसका कोई यूज़ नहीं है, बल्कि इससे इसका इससे क्या है, लॉस ही है। यानी कि हो सकता है कि वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स में यदि कोई अनडाइजेस्टेड फूड चला जाए तो हमें ऑपरेट करवाना पड़ जाए, लेकिन इसका कोई यूज़ नहीं है। तो इन तीनों का हमारे बॉडी में तो कोई यूज़ है नहीं। नेल यानी कि नाखून, इसका डेफिनेटली हमारा हमारा यूज़ है। एक तो प्रोटेक्शन में, ठीक है, जब मान लीजिए कोई किसी कोई आ, कोई ऐसा है कि किसी लड़की को रात को या फिर किसी को किडनैप करने की कोशिश कर रहा है फिर कुछ भी, तो वहाँ पे जो गर्ल है वो अपने आप को नाखून के नाखून से भी प्रोटेक्ट कर सकती है। और वैसे भी इसके बहुत से यूजेस भी हैं, तो इसका तो यूज़ है, बाकी सबका यूज़ नहीं है। तो ये पूछ भी रहा है कि मैन में ऐसा कौन सा वेस्टिजियल ऑर्गन है, तो here the answer will be option number D, ठीक है। चले आगे बढ़े, ओके चलिए इसका आंसर बताइए जल्दी से। English, thank you sir, Praveen sir धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
हाँ, the Devonian period is considered to be a, ठीक है, जो डेवे-, जो डेवोनियन पीरियड है ये किसको बोला जाता है? जो डेवोनियन पीरियड है ये किसे बोला जाता है? क्या एज ऑफ फिशेस को, ठीक है, यानी कि फिशेस का जो टाइम था उसको बोला जाता है, या फिर एम्फीबियंस का जो टाइम था उसको बोला जाता है, रेप्टाइल्स का जो टाइम था उसको बोला जाता है, या फिर मैमल्स का जो टाइम था उसे बोला जाता है। So here the answer will be, सभी को पता ही होगा, मैंने पढ़ाया हुआ है कि जो डेवोनियन पीरियड होता है वो एज ऑफ फिश को बोला जाता है, ठीक है। चलिए next, the primates, the primates which uh, which existed 50 M Y A, कौन बताएगा M Y A and B Y A का full form? M Y A and B Y A, जल्दी से बताइए। M Y A and B Y A का फुल फॉर्म। आस्था, नेहा, फैजल, मुस्कान, कंचन बताइए। रिंकी, साधना, अस्मिता बताइए। एम वाई ए और बी वाई ए का फुल फॉर्म बताइए। हाँ जी बिल्कुल, एम वाई ए, बहुत लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये माया वाया पता नहीं क्या लिख दिया हुआ है, ठीक है। जो genetics स्पेशली जो ये चैप्टर नहीं पढ़ा हुआ तो यही सोचता है कि एम वाई ए माया वाया, या फिर जो पढ़ा भी होता है इस पर ध्यान नहीं दिया वो हुआ होता है तो उससे भी कंफ्यूजन हो जाता है। M for million, Y for year, A for ago, क्योंकि यहाँ पे एवोल्यूशन की बात हो रही है तो यहाँ पे तो मिलियनों ईयर्स की पहले की भी बात हो रही है। तो मिलियन, एक मिलियन का मतलब होता है आप सभी को पता होगा 10 लाख, ठीक है। यानी कि मिलियंस, यहाँ पे सिर्फ 10 ही लाख की बात नहीं हो रही है, बहुत ज्यादा लाखों की बात हो रही है। M for million year ago, B for billion year ago, इस चीज को याद रखिएगा। M Y A million year ago और B Y A billion year ago, ठीक है। सो बोला, यहाँ पे बोल रहा है the primate which existed 15 million year ago, ठीक है, यानी कि उस प्राइमेट का नाम बताइए जो कि 15 मिलियन वर्ष पहले था, उसका नाम क्या है? जल्दी से आंसर बताइए। 36 का, 36 का आंसर बताइए, 36 का आंसर बताइए। अरे वाह सर, वाह वाह वाह, इंग्लिश वाले प्रवीण सर भी आज बायोलॉजी का क्लास कर रहे हैं। धन्यवाद सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा कर रहे हैं हम, ठीक है।
हम भी आपका क्लास करेंगे सर, फ्री में सब्सक्रिप्शन दे, दे दीजिएगा बस, पैसा नहीं है, पैसों की दिक्कत है सर, एक सौ पचहत्तर रुपये भी नहीं है, फ्री में सब्सक्रिप्शन दे दीजिए, हम भी आपसे कल से आपका क्लास करेंगे। सर भी इंग्लिश वाले sir Praveen Pratap sir, he was a very great man, great person, वो भी आज बायोलॉजी के क्लास कर रहे हैं। चलिए सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। सो, यहाँ पे क्या बोल रहा है कि 15 मिलियन ईयर एगो इनमें से कौन से ऐसे हैं जो कि एग्जिस्ट करते थे। So here the answer will be option number C, यानी कि रामापिथिकस जो थे वो, वो 15 मिलियन ईयर एगो एग्जिस्ट करते थे। ठीक है, चलिए next, the brain capacity of Homo erectus. ठीक है, brain capacity Homo erectus, brain capacity, brain capacity को किस चीज से इंडिकेट करते हैं? सीसी, यानी कि क्रेनियल कैपेसिटी, क्रेनियल कैपेसिटी। तो जो होमो इरेक्टस थे, ठीक है, जो होमो इरेक्टस थे, होमो हैबिलिस के बाद आ रहे थे होमो इरेक्टस, उसके बाद Homo sapiens, then modern man. तो जो होमो इरेक्टस थे उनका, उनकी जो ब्रेन की कैपेसिटी थी, उनकी ब्रेन की कैपेसिटी कितनी थी, जल्दी से बताइए। आस्था, रिंकी, बिट्टू, नेहा, फैसल, मुस्कान, जल्दी से बताइए। होमो इरेक्टस में ब्रेन की क्रेनियल कैपेसिटी कितनी थी? Aastha B, Faisal, Aastha B, Rinki B, Neha A, Bittu B. A नहीं होगा, बी होगा। ठीक है, जो होमो इरेक्टस की ब्रेन की कैपेसिटी की जब बात आएगी सो 900 सीसी, अभी जस्ट मैंने बताया। ठीक है, यदि छूट गया हो तो आप स्टार्टिंग से एक बार देख लीजिएगा, ठीक है, जो आपको छूट गया है। चलिए next, the cranial capacity was largest among the, यानी कि इनमें से कौन से ऐसे हैं जिनकी क्रेनियल कैपेसिटी सबसे ज्यादा है? अभी अभी मैंने बताया हुआ था, जल्दी से बताइए इनमें से कौन से ऐसे हैं जिनकी क्रेनियल कैपेसिटी सबसे ज्यादा है। 38 का आंसर दीजिए। पेकिंग मैन, क्या वो पेकिंग मैन थे? Java ape man, African man, Neanderthal man, ape, Dryopithecus. ठीक है, पेकिंग, पेकिंग मैन थे या फिर ड्रायोपिथिकस थे, एप लाइक अफ्रीकन मैन थे या फिर निएंडरथल मैन थे। 38 का आंसर दीजिए जल्दी से फटाफट। 38, 38, cranial, cranial capacity was largest.
Cranial capacity was largest, yes. इन सब में जो निएंडरथल मैन है उनका क्रेनियल कैपेसिटी सबसे ज्यादा था। तो here the answer will be option number D. 39, study of human evolution is called, ठीक है, जो ह्यूमन एवोल्यूशन है उसके स्टडी को, उसके अध्ययन को क्या कहते हैं? पेडिग्री एनालिसिस, नो, क्योंकि पेडिग्री एनालिसिस क्या होता है ये मैंने अपने स्टूडेंट्स को बता चुका है। वो क्या होता है, पेडिग्री एनालिसिस में ही हम ये करते थे कि जो पेरेंट्स से उनके बच्चों में कौन सा मेंडेलियन डिसऑर्डर, कौन सा क्रोमोसोमल डिसऑर्डर उस उनके अंदर जाएगा नेक्स्ट जनरेशन में, ठीक है, जाने का कितना चांसेस है, ये सब हम, हम पढ़ते थे पेडिग्री एनालिसिस में। और यहाँ पे पूछ क्या रहा है, ह्यूमन एवोल्यूशन के स्टडी की बात। सो ह्यूमन एवोल्यूशन का जो स्टडी है उसको बोलते थे एंथ्रोपोलॉजी, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40, Uh, the theory of spontaneous generation, the theory of spontaneous generation stated that, ठीक है, जो स्पॉन्टेनियस जनरेशन का जो सिद्धांत था वो क्या कहता है, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। स्पॉन्टेनियस जनरेशन, स्पॉन्टेनियस जनरेशन का जो सिद्धांत है वो क्या कहता है, जल्दी से 40, क्वेश्चन नंबर 40 का आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 40, क्वेश्चन नंबर 40, स्पॉन्टेनियस जनरेशन का जो सिद्धांत है वो क्या कहता है? वो कहता है कि लाइफ जो है वो अराइज कर सकता है नॉन लिविंग थिंग से ओनली, यानी कि जो जीवन की जो उत्पत्ति हुई है वो सिर्फ और सिर्फ नॉन लिविंग थिंग से ही हुई है। ये कह, ये कहता कौन है? सो ये कहता है स्पॉन्टेनियस जनरेशन का सिद्धांत। So here the answer will be option number C, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, P प्लस क्यू स्क्वायर बराबर P square plus two P Q plus Q square is equals to one represents an equational used in. याद कीजिए मैंने आपको बताया हुआ था, तो एक ज-, एक मैंने इस टाइप का, सॉरी, इस टाइप का मैंने बताया हुआ था कि ये एक कम्युनिटी है, ठीक है, ये क्या है, एक कम्युनिटी है। इसमें मान लीजिए कि एक पी है, पी है, उसका वो कितना है 0.4, यानी कि सॉरी मान लीजिए कि 100 लोग हैं, ठीक है, 100 लोगों का कम्युनिटी है, उसमें से जो पी है P जो है वो कितना है 40, और यदि Q की बात करेंगे वो कितना है 60। तो यदि P का परसेंटेज निकालेंगे तो 40 बाई हंड्रेड यानी कि 0.4, और यदि Q का हम परसेंटेज निकालेंगे तो 60 बाई हंड्रेड यानी कि 0.6, ठीक है। तो P प्लस Q का स्क्वायर यानी कि P प्लस Q का स्क्वायर यहाँ पे यही बोल रहा है ना, तो यदि इसको इक्वल कीजिएगा तो ये कितना आएगा, ये आएगा 1, यानी कि या आप ऐसे भी ले सकते हैं, यदि आप इसको, अ, two, uh, P square plus two P Q plus Q square के थ्रू यदि प्रूव करेंगे तब पर भी आपको 1 ही आएगा। और यदि आप इसको जनरली वैसे भी यदि आप तोड़ दें नॉर्मली, ठीक है, 0.4 प्लस 0.6, ठीक है, स्क्वायर, तो 0.4 और प्लस 0.6 कितना होता है 1, और यदि 1 का स्क्वायर करेंगे तो हमें कितना मिलता है 1, ठीक है। तो मैंने बताया हुआ था, और ये किस चीज़ को इंडिकेट करता है, ये इंडि और ये मैंने बताया हुआ था, ये जो 100 है ये क्या है, 100, 100 क्या है, पीपल है, और 100 पीपल है मतलब कि वहां पे बात किस चीज़ की हो रही है, पॉपुलेशन की बात हो रही है। एक ऑर्गेनिज्म, एक पर्सन है मतलब ऑर्गेनिज्म, लेकिन जहां पे बहुत सारे ऑर्गेनिज्म मिल जाए, जहां पे बहुत सारे लोग हों, उसको क्या बोला जाता है, पॉपुलेशन। सो डेफिनेटली ये जो इक्वेशन है p प्लस क्यू का स्क्वायर बराबर p square plus two P Q plus Q square, ये किस चीज को रिप्रेजेंट करता है, तो ये रिप्रेजेंट करता है पॉपुलेशन genetics को, ठीक है। चलिए क्लियर है यहां तक, यहां तक क्लियर है, यहां तक क्लियर है जी, ठीक, हाँ जी। चलिए next question 42, according to Oparin which one is the following was not present in the primitive atmosphere of the earth, ठीक है, यानी कि ओपेरिन के अकॉर्डिंग जो अर्थ का जो एटमॉस्फेयर था, ठीक है, अर्थ का जो एटमॉस्फेयर था स्टार्टिंग वाला, उसमें से इनमें कौन सा ऐसा था जो कि प्रेजेंट नहीं था, ठीक है। जब बात करेंगे सी, अ, मीथेन की, फॉर्मूला कौन बताएगा, C H four, hydrogen H two, single exist नहीं करता है इसीलिए इसको लिखते हैं H two, water vapour H two O, ठीक है। तो सबसे पहले क्या था यहाँ पे, वाटर वेपर, फिर वाटर वेपर से फॉर्मेशन हुआ था किसका, हाइड्रोजन का, ऑक्सीजन का, मीथेन का, इन सब का, ठीक है। तो ये ओपेरिन का जो एक्सपेरिमेंट था, तो ओपेरिन के अकॉर्डिंग वो ये कहते हैं कि जो अर्थ का जो स्टार्टिंग का प्रिमिटिव एटमॉस्फेयर यानी कि सबसे पहले का जो एटमॉस्फेयर था उसमें जो ऑक्सीजन है ये प्रेजेंट नहीं था, ठीक है, ऑक्सीजन जो है ये प्रेजेंट नहीं था, धीरे-धीरे बाद में ऑक्सीजन का फॉर्मेशन हुआ। क्लियर। नेक्स्ट।
The correct sequence of the correct sequence of the correct sequence for the manufacture, यानी कि ये चार ऑप्शन है, ठीक है, इनमें से करेक्ट सीक्वेंस बताना है कि किसका फॉर्मेशन सबसे पहले हुआ, यानी कि कौन सबसे पहले मिले और कौन बाद में, यानी किनका फॉर्मेशन क्या हुआ बाद में हुआ, ये आपको यहाँ पे बताना है। 43 का जल्दी बताइए, क्वेश्चन नंबर 43, क्वेश्चन नंबर 43 का आंसर बताइए। 43, क्वेश्चन नंबर 43, क्या सबसे पहले एन एच थ्री मिला या फिर प्रोटीन मिला? ठीक है, एक मैं आपको हिंट दे देता हूं, सबसे पहले मिला था एन एच थ्री, यानी कि एक ऑप्शन तो आपका पहले ही हट गया। अब बताइए इसका आंसर। 43 का डी, नो, प्रोटीन सबसे पहले नहीं मिला था। ठीक है, Neha D, Aastha C, no Aastha no. एक और हिंट दे देता हूं, ठीक है, कि एन एच थ्री तो सबसे पहले मिला था, उसके बाद सी एच फोर नहीं मिला था, तो यहाँ पे आपका ये भी ऑप्शन गया, ये भी ऑप्शन गया, एन एच थ्री के बाद मिला था कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है, then protein and after that nucleic acid. तो here the answer will be option number, clear है जी। चलिए next, which of the following are the two key concepts of Darwinian theory of evolution? इनमें से कौन से ऐसे दो की कंसेप्ट हैं जो एवोल्यूशन के डार्विनियन थ्योरी में बताया गया था? जल्दी से इसका आंसर दीजिए, जल्दी से आंसर दीजिए इसका। कौन सा ऐसा था जिसके बारे में बताया गया था? कौन सा ऐसा आंसर है जिसके बारे में बताया गया था? जल्दी से बताइए। <clears throat> कोई <clears throat> आई थिंक <clears throat> कोई एक स्टूडेंट है जिसने ये बोला हुआ था कि सर हम इस चैप्टर को नहीं पढ़े हैं, सो, अ, कैसे मैनेज, ठीक है। देखिए genetics का ये एक इंपॉर्टेंट चैप्टर में आता है, थ्योरी, थ्योरेटिकल बेस्ड चैप्टर है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। जो जितना ऑब्जेक्टिव बता दिया, ऑब्जेक्टिव इतना काफ़ी है, इतना आप कर लोगे। हाँ, उसके बाद उसमें कुछ डेटाज है, बस उन डेटाज को आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद आपको थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ेगी, ठीक है। मेहनत नहीं करोगे तो कुछ मिलेगा नहीं, बिना मेहनत के यदि चाहोगे कुछ मिल जाए तो वो इम्पॉसिबल है, ठीक है। मेहनत तो उसके लिए करनी पड़ेगी। सुने होगे ना, मिल सके आसानी से उसकी ख्वाहिश किसको है, मिल सके आसानी से उसकी ख्वाहिश किसको है, जिद तो उसकी है, जिद तो उसकी है जो किस्मत में नहीं, ठीक है। जो मिल, जो आसानी से मिल जाएगा, अरे उसकी ख्वाहिश करके क्या करोगे, जिद उसकी करो जो लोग ये बोल दे कि इम्पॉसिबल है, ये नहीं हो सकता है। तो कोई ये बोल रहा है ये चैप्टर टफ है, ऐसा कुछ नहीं करना है, कोई दिक्कत नहीं, आप पढ़ो, ठीक है। जितना एफर्ट लगा सकते हो एफर्ट लगा दो, सिर्फ कुछ ही समय बचे हैं, इस कुछ समय में किसी का फालतू ये नहीं सुनना है कि ये नहीं करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, अभी आप छोड़ दो, जितना हो पाएगा आपसे वो उतना करो, क्योंकि समय कम है, अल्टीमेटली आपका बोर्ड के मार्क्स की बात है, ठीक है। नीट भी एक परसेंटेज माँगता है, सिक्सटी परसेंट आपका होना चाहिए, तभी आप नीट का फॉर्म फिलअप कर पाओगे। सो डेफिनेटली आप इधर इसकी भी प्रिपरेशन में अच्छे से लग जाओ, ठीक है। और फिफ्टी से कम रहेगा तो, तो कोई भी उस चीज़ नीट के फॉर्म को फिल नहीं कर पाएगा। तो याद रखिएगा इस चैप्टर को भी आपको करना ही है और बोर्ड में भी आपको अच्छा नंबर लाना ही है, ठीक है। मुझे दे दीजिएगा इस चैप्टर का, हाँ कंचन मिल जाएगा, दे देंगे, दे देंगे, सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी दे देंगे, डोंट वरी, ठीक है। <clears throat> सर क्वेश्चन करेंगे एग्जाम में, सर आपसे पढ़ेंगे तो कितना मार्क्स का क्वेश्चन करेंगे एग्जाम में? नेहा का क्वेश्चन है, <clears throat> सर अभी यदि करेंगे आपसे पढ़ेंगे तो कितना मार्क्स का क्वेश्चन बनेगा एग्जाम में? देखिए अब तो पढ़ने का कोई बात ही नहीं है, क्योंकि अब तो जो टाइम है रिवीजन का टाइम भी गया, सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस का टाइम है, तो अब तो पढ़ने का समय ही चला गया, पहली बात, ठीक है। दूसरी बात कि जो मैं बता रहा हूँ, जो ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव, ठीक है, देखिए इतना मैं, ऐसा नहीं है कि कोई भगवान है जो ये बोल दिया वही होगा, ठीक है, बट इतना तो एटलीस्ट आपको ज़रूर गारंटी दे दूँगा, इतना तो आपको ज़रूर बता दूँगा कि जितना मैं ऑब्जेक्टिव करवा रहा हूँ, ठीक है, जितना मैं ऑब्जेक्टिव करवा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैं उस ऑब्जेक्टिव के अंदर का भी कुछ कुछ की कंसेप्ट बता दे रहा हूँ, तो जितना आप ऑब्जेक्टिव कर रहे हो, यानी कि एक सेशन में अप्रॉक्स फोर्टी से फिफ्टी क्वेश्चन आप कर रहे हो, टोटल आप 16 सेशन करोगे, ठीक है, यानी कि आप 100 बहुत सारे सोलह, सोलह पंचे कितना हो गया, यदि आप 50 करके ही मान लो, सोलह पंचे अस्सी यानी कि आठ सौ, अप्रोक्स साढ़े सात सौ आठ सौ ऑब्जेक्टिव आपको करवाई, करवाई जा रही है। ऑब्जेक्टिव आपको इसी में से रहेगा, ठीक है। 70 ऑब्जेक्टिव है biharboard में, 70 में से आपने 35 बनाने हैं। 70 में से मान लो आपको 10 क्वेश्चन नहीं मिला, 60 बचा, मान लो 60 भी नहीं मिला, 55 मिला, 55 भी मान लो नहीं मिला, 50 तो मिलेगा ही, कहीं नहीं जाएगा, ये मिलेगा ही और डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से मिलेगा। और उस 50 में से आपने ओनली 35 ही बनाने हैं, ठीक है। सो आपको ऑब्जेक्टिव के लिए टेंशन नहीं लेना है। उसके बाद जो मैं, जो मेरा खुद का प्रिपेयर किया हुआ गेस क्वेश्चन है, सिर्फ एक पेज में बनाया हुआ है, ठीक है। सो उस वाले गेस क्वेश्चन से भी आपको सब्जेक्टिव ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट ये है, होप कि सारा मिल जाए, बट हो सकता है कुछ क्वेश्चन ना भी मिले, बट होप कि आपका ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव सारा का सारा बन जाएगा। बस बशर्ते ये कि यदि आप ये ऑब्जेक्टिव वाला सेशन यदि पूरा कर, कर रहे हो, अच्छे से कंसेप्ट के साथ कर रहे हो, बार-बार रिवाइज कर रहे हो इन चीज़ों को, और जो क्वेश्चन दिया गया है गेस वाला उसका प्रैक्टिस कर रहे हो, <clears throat> तो डेफिनेटली आपका मिनिमम, मिनिमम जो बायो में रहेगा 80 प्लस रहेगा। और यदि आपका राइटिंग ठीक है, लिखते यदि आप सही से हो, तो आपको 85 प्लस ही रहेगा। और यदि कोई अच्छा खासा स्टूडेंट हो, जैसे आस्था हो गई, तो और, और भी ऐसे कुछ स्टूडेंट जैसे राजा हो गया, कुछ और भी ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं ऑनलाइन में ऑफलाइन में दोनों में, तो यदि वो लोग कंटिन्यू उस तरीके से मेहनत कर रहे, करते रहे तो 90 प्लस श्योरिटी है, ठीक है। सो डेफिनेटली अच्छा खासा सारा क्वेश्चन बन जाएगा। अ, नेहा, आस्था सर इस चैप्टर से ओरिजिन एंड एवोल्यूशन मैन ही लॉन्ग क्वेश्चन है ना कल के टेस्ट में? हाँ मिलेगा, मिलेगा आस्था, कल के टेस्ट में भी मिलेगा, ठीक है। चलिए हो गया। तो यहाँ पे बोल रहा है 44 <clears throat> which of the following are the two key concept of Darwinian theory of evolution, यानी कि एवोल्यूशन का जो डार्विनियन थ्योरी है उनमें जो दो मेन की कंसेप्ट है वो कौन से थे, तो वो था option number D branching descent और नेचुरल सिलेक्शन। इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद है हमारा लास्ट क्वेश्चन जो कि शायद सेम ही रिपीट हो गया है, सो ऑलमोस्ट वही क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, option number D. So here our session of, uh, evolution has been completed. इस तरीके से ही हमने रिप्रोडक्शन को भी कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। हमने रिप्रोडक्शन को भी, हमारा जो रिप्रोडक्शन है, रिप्रोडक्शन हो गया, ठीक है। दूसरा genetics भी हो गया। कल हम स्टार्ट करेंगे biology in human welfare, biology in ह्यूमन वेलफेयर, ठीक है। और biology in ह्यूमन वेलफेयर का पहला चैप्टर है जिसका नाम है Human Health and Disease. भाई साहब, चाहे वो बोर्ड का एग्जाम हो या फिर नीट का एग्जाम हो, किसी का भी एग्जाम हो, जितना रिप्रोडक्शन से क्वेश्चन नहीं आता है, genetics से नहीं, अकेला इस ये चैप्टर उस चीज़ को संभाल लेता है, चाहे ऑब्जेक्टिव में हो सब्जेक्टिव में हो, दोनों में ही। तो कल इसका क्वेश्चन भी ज़्यादा रहेगा, हो सकता है डेढ़ घंटे का सेशन भी हो या फिर थोड़ा सा उससे ज़्यादा भी हो जाए, ठीक है। सो कल एक एक चीज़ एकदम बिल्कुल डीप में इसका, अ, जो Human Health and Disease है, मेरा भी फेवरेट चैप्टर है, डेफिनेटली मेडिकल से बिलोंग चैप्टर है, ठीक है। यानी कि हमेशा डॉक्टर क्या होता है, डॉक्टर और पेशेंट का तो यही तो चलता रहता है, Human Health and Disease, ठीक है। सो मेरा भी फेवरेट चैप्टर है, तो इसको बहुत डीप में बहुत सुंदर तरीके से मैं इसको करवाऊंगा। कल डेफिनेटली क्लास आठ बजे ज्वाइन कर लीजिएगा, हो सकता है साढ़े नौ, पौने दस या फिर दस तक क्लास लेंगे, ठीक है। Human Health and Disease का कंसेप्ट भी सारा का सारा बताऊंगा, जितना कंसेप्ट है कोशिश करूंगा कि Human Health and Disease का सारा का सारा कंसेप्ट शॉर्ट में भी वहां भी बता भी दूं और क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करवा, करवा दूं, ठीक है। So thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, ठीक है। तब तक के लिए गुड नाइट, शुभ रात्रि। आप सभी का दिन नहीं रात मंगलमय हो, ठीक है। अच्छे से पढ़ाई करो क्योंकि अब आपका एग्जाम करीब आ गया, ठीक है। मिलते हैं, जो ऑफलाइन वाले स्टूडेंट हैं कल टेस्ट के लिए रेडी हो जाइएगा, फुल सिलेबस टेस्ट जो चल रहा है अभी, ठीक है। चलिए thank you so much, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय। फैजल, थैंक्स फैजल, चलिए बाय।